इस वीडियो नगर तेरे अंदर आग नहीं लगाई ना, तो डिसलाइक मार के चैनल को छोड़ देना, पर अगर आग लगी ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ये जाना, so let's start the वीडियो, एक बंदे को उसकी कमपनी बीचने के बाद 1000 करोड मिला था, उसने वो सारा पैसा अलग-अलग बिजनस में लगा दिया, और खुद रेंट से रहने लगा, कोई पागली कर सकता है न ऐसा, क्योंकि कोई नॉर्मल इंसान होता, तो काड़ी बंगला खरीदने में ही बहुत सारा पैसा खर्च कर देता, ये पागल इंसान और कोई नहीं, इलॉन मस्क है, जो कि पागल पन ही चाहिए, बीट से हट कर कुछ करने के लिए, जिस बंदे को कभी उसकी भारी आवाज की वजल से रेडियो से रिजेक्ट कर दिया गया था, उसने जिद पकड़ी, और वो मुकाम हासिल किया, जिसके कई लोग सिर्फ सपने ही देखते हैं, जी हा मैं बात कर रह पागल पन उसकी जित को बया करता है, 2006 की बात है, विराट करनाटका में रंजी खेल रहा था, और पहले दिन 40 रन बना कर वो नौट आउट रहा, शाम को उनके घर से खबर आई कि उसके पापा की डेथ हो गई है, सबने एक्सपेक्ट किया कि विराट तुरंद घर के लिए निकलेगा, कोश ने तो यहां तक डिसाइट कर लिया था कि उसकी जगा पर और कौन खेलेगा, पर दूसरे तिन विराट बला लेके स्पीच पे खड़ा था, और इस हालात में उसने सेंचुरी लगाई, और अपने टीम को जिता कर ही वो अंतीम संसकार के लिए निकल लिया इसे पागलपन नहीं तो और क्या कहेंगे, लाखों में किसी एक के पास ही ऐसे जित ऐसा पागलपन होता है, और वही कुछ हटके कर जाता है, दिन का 15-15 गंटा काम करने के लिए सिर्फ एनरजी नहीं, बलकि उस काम को करने के लिए वो जित वो पागलपन होना चीए, क्यो पागलपन नहीं तो क्या है, एसी जित तब पैदा होती है, जब धिल तूटता है, कुछ लोग तो इसमें बिखर जाते है, पर जो इस दर्थ को इस गुस्षे को जित में बदल देता है, उस बंदे को रोकना नामुम्किन है, वो पागलपन नहीं तो ग्या है, वो पागलपन ही है, जब लोग ट्रिप्स प्लांट कर रहे होते है, और कोई बंदा अपना एंपायर खड़ा करने के लिए प्लांस बना रहा होता है, जब सब नौकरी डूनने के चक्कर में होते है, तब कोई पागल नौकरी देने की सोचता है, और ऐसी पागल आगे जाके ब यही पागल इंसान यही जित्ती इंसान इत्यास बना देता है। उसी कारण यह पागल जित्ती इंसान दुनिया को रोशन करतेता है। जी हा मैं बात कर रहा हूं थॉमस अलवा एडिसन की 65 साल का एक बंदा जिसे अल्रेडी हजार बार रिजेट कर दिया गया था फिर भी उसने अपनी जित नहीं छोड़ी और KFC जैसी होटल्स की चैन कड़ी कर दी जिस बंदे को अंग्रेजों ने उनके होटल में नहीं आने दिया उस बंदे ने जित पकड़ी और दुनिया का सबसे बड़ा होटल ताज बना दिया दोस्तों ये एक जित ही है जो एक नॉर्मल इंसान को अबनॉर्मल बनाती है और फिर ये अबनॉर्मल लोग ऐसा कुछ कर जाते है जिसके बारे में नॉर्मल लोग सोचने से भी डरते है इसलिए आपको जो भी अच्छा लगता है जो भी आप करना चाहते हो पागल बन जा उसके लिए और चान लगा दो उसे हासिल करने के लिए और अगर नॉर्मल रहके ही मरना है तो ऐसे ही जीओ पर आप नॉर्मल बनना है तो जित्ती और पागल बनना पड़ेगा वीडियो अच्छा लगा तो ही लाईक करना शेर करना और हमसे जोडने के लिए लीचे वाले लाल पट्टम को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करना दिस इस विल्पावर स्टार साइन गोफ फो लड़ी बबाए